असलाम वालेकुम वेलकम टू हमारा प्यारा किचन अगर आप लोगों ने सब्क्राइब नहीं किये रहेंगे तो पिलीस हमारे चैनल को सब्क्राइब कीजिए लाइक कीजिए कुमेट कीजिए तो चलते हम आज हम बना रहे फिश बिर्यानी तो इसके लिए मैंने यह ली हूँ सुर्मई मच्छी तो यह आदा किलो से थोड़ी लगबग ज्यादा है यह और तो अब इसमें हम दालेंगे यह निम्बू का रस निकाली हूँ मैं यह इसमें दाल देती हूँ पूरा मैं तो अब इसमें हम दालेंगे यह धन्या पौडर यह छोटा चमच के नाप से एक चमच है यह देखिए चमच की साइज देखिए इसमें दालूँगी जीरा पौडर इसमें डालूँगी healthy powder यही चोटा यही चमच के नाप से हमने आदा लिये है और इसमें डालूँगी यह मिर्ची यह कसूरी लाल मिर्ची की powder है यह एक चमस डालूँगी आपको चाहिए तो orange food color भी आप मिला सकते इसमें तो यह चोटे चमच के नाप से मैंने दो चमस डाली हूँ अब इसमें डालूँगी मैं नमक अपने ही साफ से लीजिए नमक मैं मेरे ही साफ से ले रही हूँ तो दाल देगे नमक क्योंकि हमारे मसालों में भी नमक आने वाला है चाहल में भी नमक आने वाला है तो इसको हम मिक्स कर लेते हैं बिर्यानी का चांवल का मैंने पानि गरम करने के लिए लिए लखी हूँ. इसमें अभी में ढालती हूँ, ये चांवल तो ये पहले हम दालेगे इसमें नमक, नमक अपनी हिसाफ से भाइज़िकेー किव कारें, जी करना हैं सब्सक्राइब कि पूल हमाким करनहां, दो वादियान का फुल्ली हूं, तो थोड़ी से काली मीरी और Лोंग, 6 से डूग है और 6 त yn-sun काली डाल देगा मporter किyer थे आने मिक्स करके ना रही हुआ है और इसमें थोड़ी छोटी इलाया की दू हसा ने it अब छुँए जोब दिखाती हूं यह मैंने बासमती चामे ली हूं वा समाती चावलय है हमारे यह मैंने इसको 1-5 घंटा पपहले भीगाने रखी थी धोके तो अभी इसमें हम सामील कर देते तो इसमें मैं डाल दी सारे चांवल और इसको आभी में बड़े गया सपचड़ा देती हूँ ताके यह अच्छे से उबले हो, हमें ज़्यादा नहीं उबालना है, थोड़ा चछा पक्का इसको रखना है तो अभी यह यहां पे मैंने गेज़ जला के एक बोटम रखी हूँ इस पर तेल डाली हूँ में तो तेल भी मच्ही डाल देंगे हमी सफ्राइय कर देंगे मच्ही तो यह हमारी सुर्मई मच्छी है तो आपको जो मसं मच्छी पसंन आप वो मच्छी में बना सकते मच्छी की बिर्यानी को बीर्यानी कोई पीज से बना सकते कि अब फल्टा देते हैं और हमें उस्थी जादा नहीं पकाना है क्योंकि हमें मसालों में भी इसको पकाना है बिर्यानी में भी दम होई गी और बस हल्का से इसको हमें यह करके निकालना है तो यह निकाल लेते हैं मच्छी पुरी दूसरी भी मच्छी हम ऐसी फ्राई कर लेगे चावल अच्छे से उबल गया रेपक भी गया थोड़ा कच्छा रखे रखने का हमें इससे क्योंकि यह पकने हो लाए रखे तो थोड़ा कच्छा है कनी है इसमें बाकी अभी तो अब इसको हम पानी पसार देते तो यह वह जो मैंने फिस फ्राई करी ती यह जो फिस मैंने फ्राई करी करी दी मच्छी उसका ही टेल जो बचा है यह हम इसमें यूस कर रहें मसालों के लिए तो अब हम इसमें बादा लेगे मत् depending हुक्त तो यह अम तेस में बता दाल चूक है अब यह मत्त 3-4 सफफ़ हरी इलाई ची एकबाडियन का star पूल एक बड़ी ईलाई चीए साज जीरा और सफ़च जीरा और कानी मीरी मिक्स कर देंगे इसमें डाल देते हैं हम कि न हुआ है ठोड़ा होते ही हम इसके अंदर अधरी तो मिधियम साइस की प्याज काटे है हमने मिधियम साइस की प्याज ये लेगे नमक तो नमक ज़रा ध्यान से दालिए क्योंकि सब में नमक पड़ा है तो वस इतना ही दालेगे नमक देखते इसको देखिए गल गया हमारे टमाटर भी प्याज भी सारा गल गये लाए अच्छी तरह से अभी हम इसमें दालेंगे अध्रक लेसन का पेश तो यह हमने इसमें एक चमस हम दाल देंगे यह लसन एक चमस दालेंगे अध्रक क्योंकि हमने मच्छी में भी मिलाए हुए है कि गैस थोड़ी हाई कर देंगे मसाले को भून लेंगे यह अध्रक लसन भूने गया इसकी इसमेल पूरी निकल गई है अब इसमें डाले गए हम यह मिर्ची की बुक्की तो यह कसुरी मिर्ची की बुक्की है हमारी है तो यह चोटे चमच के नाम से दो चमच दाली हूं मैंन कि अमीच दाल करें जैक हमारा तो यह चमच दालूंगी तो इसमें दालूंगे लिगाव यह दो चमच दाल दूंगी कि यह पावड यह ह्लिक पावडर कर रादा चबावा दाल दूंगी यह जिर आप और यह एक कर लेगी अच्छी तरह से थोड़ा मसाले में भुन्ने देते इसको तो ये मिर्ची हमने हरी मिर्ची थोड़ी से दो दो पीस में तीन मिर्चियों को काट लिए ले और यह थोड़े से पुदीने है तो यह थोड़े से डाल देते हैं इसमें यह थोड़ी से कुत्मी रहे हरी धन्या यह भी दाल देंगे इसमें कि जांव करते थोड़ा है अब यह कसूरी मेती में नहीं टाल रही टो इईल आधर कि हरी ए सब्विक युज में इसमें दाल देंगे यह मेतियों को लिवांद्य क को इसमें अ यह डालने से ज़रा ज्यादा मच्छी की बिर्यानी में टेस्ट आता है तो इसका थोड़ा पानी छुटे गां इसमें हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करते हैं इसका गलने के इंतिजार करते हैं कि देखें है मेठी पग गई हमारी मसाले इस बिने गए हम इसमें डालें तके मसाले हमारे जयले में इंचे आप इसमें डालेंगे थो ज्यस आप कहलों एका लेंगी, प्रीजसिए, घर जालों, जिसमने स्मयल्ड़ दालेंगी, बढ़ीजई कर लेते हैं अब देखते हम इसको सीलो मीडियम पर छोड़ेते पाच्छे-छे मिनिट के लिए तो यह मच्छी गल गई इसके अंदर अच्छे से और खुच्बो भी अच्छी आ रही है देखिए तो अभी हम निकाल लेते मच्छी अलग से फिर यही पतेले में हम बिर्यानी तो बनाएंगे तो यह मच्छीयों को भी हम निकाल लेते इसमें से अराम-अराम से मच्छी अमने मसाला अलग निकाल लिए अब इसमें हम चावल दालते थोड़ा इस पर हम दालते थोड़ी से यह कलर दालते थोड़ा से इस पर दालेगे थोड़ी से कुटमिर थोड़ा से पुदीना अब इस पर दालेगे यह मसाले को तब मसाले को दाल देंगे एकी साथ तो यह मसाले हमने फैला दिये इस पर अभी हम दालेंगे चावल को तो अभी हम यह सारे चावल इस पर दाल देंगे तो देखिए मैंने पुरा चावल इसमें डाल दी हूँ और अब इसमें डालेंगे थोड़ा से यह कलर जो मैंने केवडा वाटर में इसको मैंने भीगो के रखी हूँ अब इसमें डालेंगे यह धन्या करनिशिंग कर लेंगे धनिया और पुदिने से अब इसमें हम डाले के पुदिना अब यह जो फिश हमने निकाल के रखें मच्छी तो यह मच्छी इसमें रखेंगे हम एक-एक करके इत्मिनान से इस तरह से सारी मच्छीओं को रख देते इस पर तो यह सारे मच्छी को हम इस पर ही रख देते तो अब यह थोड़ा इस पर डालते यह सब इब अब अच्छी हमारी दनियार को पुदिना इस पर रख देते इस पर थोड़ा से पुदीना डाल देते और इसको हम 10-15 मिनेट के लिए दम पे छोड़ते ढख देते हैं इसको हम एकदम सीलो मीडेम पे हम रखेंगे इसको देखते हैं, हमने इसको 10-15 मिनिट के लिए छोड़े, पूरा 15 मिनिट के लिए छोड़े, क्योंकि चावल हमारा कच्छा था, देखिए, अच्छी तरह से इसको दम लग गया, यह मस्त विर्यानी हमारी एकदम मज़े की बन गई है, खुजबो तो इतनी है, क्या बताओ मैं आ मैं निकालूंगी फिर्यानी, तो हम दिखाते आपको, तो यह मच्छी मैंने साइट में कर ली हूँ, तो अभी मैं यहां से निकाल दी इसको साइटों से, बिसमिल्लायर्वानी रहीम, देखिए, माशियाल्ला, कितना अच्छा, कितना प्यारा, खुबसूरत सा, कलर आयला इसमें, चावल भी मस्त, खिले-खिले बन गए ले हमारे, तो वस इसको आप हम निकालते, तो यह देखो, हमने इसको निकाल दिये, पिलेट कर दिये, इसकी पिलेटिंग, तो इस पे हम थोड़ा से उदीना है, यह हरी धनिया है, यह इसके ओपर पिंकल कर देते थोड़ी स ताके इसकी खुबसूरती में और चार चान लग जाए, तो यह फिश भी रियानी है, तो यह ज़रूर से आप भी बनाएए, मेरे इस्टाइल से, और यह कैसी लगी रेसेपी, तो पिलीज हमें कोमेट में बताइए, अगर सब्क्राइब नहीं किये रहेंगे, तो सब्क्रा झाल